Hello everyone, Extra Knowledge में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना लाए हैं। तो लेकिन अब कई दिनों से सुनने में आ रहा था कि PET लागू कर देंगे। तो PET मतलब होता है प्रीलिम्स एलिजिबिलिटी टेस्ट, इसको हिंदी में प्रारंभिक अर्हता परीक्षा बोलेंगे, जो इसे लागू किया हुआ है। अब इसको आप क्वालिफाई करेंगे और उसके आधार पे आपकी मुख्य परीक्षा होगी, ठीक है। तो ये आपका ऑनलाइन आवेदन पच्चीस पाँच से, यानी कि आपका कल से शुरू हो गया है। और उसके अलावा इसका ऑनलाइन शुल्क जमा करना भी कल से ही शुरू हो गया पच्चीस पाँच से। और आवेदन करने की अंतिम तिथि इक्कीस छः तक की है। और अगर संशोधन करने की बात की जाएगी तो यहाँ पे अट्ठाईस छः तक की बात की गई है, ठीक है। तो ये देखिए अट्ठाईस छः तक की बात की गई है। अब आइए देखते हैं, जैसे कि ये जो ऑनलाइन आवेदन है ये आपका आ, किस साइट पे जाके आप कर सकते हैं। तो इसे देखिए यहाँ पे दिया हुआ है U P triple S C dot government dot in site पे जाके आप इस ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया कर सकते हैं या सरकारी रिजल्ट पे भी जाके आप कर सकते हैं। उसके अलावा इसमें जो मुख्य बातें दी गई हैं उसको भी बता देते हैं। देखिए इसमें यहाँ पर लिखा हुआ है कि इसमें शॉर्ट लिस्टिंग के आधार पे होगी, मतलब इसमें एक मेरिट निकाली जाएगी, उसके आधार पर आपका लिया जाएगा। यदि किसी अभ्यर्थी द्वारा प्रारंभिक अर्हता परीक्षा में प्रतिभाग नहीं किया गया है तो उसके द्वारा आयोजित की जाने किसी भी मुख्य परीक्षा है तो आवेदन नहीं किया जा सकेगा। मतलब आपने अगर PET नहीं दिया है तो अगर कोई वैकेंसी आती है तो उसे आप नहीं डाल सकेंगे। तो आपको इसका फॉर्म जरूर डालना चाहिए और इसका आपको एग्ज़ाम देना चाहिए। ये परीक्षा किन लोग, कौन लोग दे सकते हैं, तो समूह गा की जितनी भी भर्तियां, मतलब जो ग्रुप सी की भर्तियां आती हैं उसके लिए PET लागू किया जाएगा। इसका ग्रेड पे देखिए यहाँ पे दिया हुआ है। उसके अलावा अब बात कर लेते हैं शैक्षिक अर्हता की। तो न्यूनतम अगर शैक्षिक अर्हता है तो हाई स्कूल होना चाहिए। उसके अलावा आपकी जितनी भी हैं वो आपके लिए, वो भी आप उसे फिल करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे यही शैक्षिक अर्हता में बात की गई है। उसके अलावा आयु सीमा की अगर हम बात करते हैं तो आयु सीमा आपका 18 वर्ष से लेके 40 वर्ष तक के मांगी गई है, ठीक है। तो 1 जुलाई सन 2021 को न्यूनतम आयु 18 वर्ष पूर्ण कर ली हो या 40 वर्ष से अधिक ना हो। उसके अलावा जो छूट मिलती है वो इसमें वैसे ही मिलेगी जैसे अन्य एग्जाम पेपर्स में आपको मिलती है जब भी वैकेंसी का फॉर्म फिल करते हैं, ठीक है। उसके बाद आरक्षण की जो ये बात की गई है यहाँ पर, आरक्षण सेम आरक्षण भी आपको ऐसे ही मिलेगा जैसे अन्य वैकेंसीज में मिलता है, ठीक है। और तो यहाँ पे परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम की बात की जाएगी तो देखिए आगे पाठ्यक्रम दिया गया है, उसे हम अभी आपको बात बताते हैं, ठीक है। वेबसाइट पे ही अपलोड कर दिया गया है, तो इसे अब हम आपको अभी दिखा भी देते हैं कि पाठ्यक्रम में आपको क्या-क्या पढ़ना होगा।
और इसमें बात की गई है नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया की। देखिए यहाँ पे इन्होंने बोला है कि अगर फॉर्म अधिक डलते हैं तो एक एक दिन क्या कई दिन लिखित परीक्षा करवाएंगे ये, उसके अलावा नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया भी ये लागू करेंगे, ठीक है। ये बात यहाँ पे की गई है। उसके बाद ये कब तक के मान्य रहेगा, अगर इसकी बात की जाए तो PET कब तक मान्य रहेगा, तो ये एक वर्ष तक के लिए मान्य रहेगा। यहाँ पे अब यहाँ पे दिया गया है कि ऑनलाइन आवेदन आप कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे ये सब बात की गई है। तो इसे आप, इसका PDF आपको हम टेलीग्राम चैनल पे दे देंगे, उस पर आप डाउनलोड कर लीजिएगा और लिंक टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, उससे आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। और यहाँ पे आवेदन की देखिए प्रक्रिया दी गई है कि कैसे कैसे आप आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। और देखिए यहाँ पे बात एक बार एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे लिखा हुआ है फ़ोटो छः महीने के भीतर लिया गया हो तो फ़ोटो आपकी नवीन फ़ोटो डालिएगा, ठीक है, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा। और उसके अलावा हस्ताक्षर के बारे में बात किया गया है तो हस्ताक्षर आपका जो कि कैपिटल लेटर में नहीं होना चाहिए, यहाँ पे लिखा है, तो इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा। और ये देखिए यहाँ पे भी कुछ दिया गया, अगर ये पॉसिबल हो सके तो इसे आप कर लीजिएगा, ठीक है। उसके अलावा अब हम बात करते हैं जैसे कि ये डिक्लेरेशन फॉर्म है, ये सब चीज़ें आप देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। और यहाँ पे अगर फ़ीस की, आवेदन शुल्क की बात किया जाए तो जनरल वालों के लिए आवेदन शुल्क एक सौ पचासी, ओबीसी वालों के लिए भी एक सौ पचासी है, अनुसूचित जाति के लिए 95 है और अनुसूचित जनजाति का भी 95 है और विकलांगजन के लिए पच्चीस रुपये ओनली है, ठीक है। फॉर्म फिल करने की जो आपका शुल्क पड़ेगा वो इतना पड़ेगा आपका, ठीक है। उसके बाद फॉर्म का कैसे प्रिंट आउट लेना है इस चीज़ को आप देख लीजिएगा। और उसके अलावा आपका यहाँ पे जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं दिखा देते हैं। अब आपका आ जाते हैं सीधे सीधे सिलेबस पे आ जाते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे इतना कोई ज़रूरी चीज़ें नहीं दी गई हैं। अब देखिए यहाँ पे हम सिलेबस की बात करते हैं कि PET में आपको कितना पढ़ना है। तो अगर जो भी PET की तैयारी कर रहे हैं वो हमारे चैनल को ज्वाइन कर ले, सब्सक्राइब कर ले, तो आपको इसमें PET से संबंधित प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, ठीक है। तो अगर उतना आप कर लेते हैं, प्रैक्टिस सेट ही कर लेते हैं, तो काफ़ी कुछ आपको हेल्प मिल जाएगा। तो आइए अब देखते हैं कि क्या-क्या शामिल किया गया है। तो देखिए भारतीय इतिहास में जो कि आपकी सिंधु सभ्यता, वैदिक संस्कृति, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, मौर्य सम्राट, गुप्त वंश, हर्षवर्धन और राजपूत काल, इतना आपको भारतीय इतिहास के बारे में पढ़ना है, जो कि पाँच नंबर का भारतीय इतिहास आएगा, उसमें आपको इतना सब पढ़ना पड़ेगा। देखिए सल्तनत काल मतलब ऑल ओवर आपकी हिस्ट्री जो है वो आपकी पूरी पढ़नी पड़ेगी। मराठा, ब्रिटिश साम्राज्य और ब्रिटिश राज का सामाजिक आर्थिक प्रभाव, तो आपको topic wise practice set मिलेगा, तो आप ज़रूर से ज़रूर इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और पाँच नंबर का केवल आएगा। उसके बाद आपका न, इंडियन नेशनल मूवमेंट जो है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, ये भी देखिए आपका पाँच नंबर का आएगा, ठीक है। और उसके बाद अगर बात की जाए भूगोल की, ज्योग्राफी की, तो आपका ज्योग्राफी भी जो आएगा वो पाँच नंबर का आएगा, जिसमें आपका भारत एवं विश्व के भौतिक भूगोल की बात, जिसमें नदियों का, पर्वत, मरुस्थल, वन, खनिज संसाधन, इन सब का जलवायु एवं मौसम पढ़ना होगा, जनसांख्यिकी, मतलब इसमें जो टॉपिक वाइज दिया गया सेम ऐसे ही आपका प्रैक्टिस सेट रहेगा, ठीक है हमारा। उसके बाद भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में पढ़ना पड़ेगा। देखिए ये भी आपका पाँच पाँच नंबर का आएगा, पाँच नंबर का है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो पढ़ना आपको सब कुछ है, ठीक है। ये देखिए संविधान के बारे में यहाँ पे भी पाँच नंबर के बारे में बात की गई है। आपको साइंस भी पढ़ना पड़ेगा जो कि पाँच नंबर के लिए है। आपको अंगणित में जो कि ये भी पाँच नंबर का है। उसके अलावा समान हिंदी भी आपको पढ़ना पड़ेगा और आपको रीजनिंग, करंट अफेयर्स और जर्नल अवेयरनेस पढ़नी पड़ेगी। और उसके बाद आपको हिंदी में गद्यांश भी आएंगे जो कि दस नंबर का आएगा, ठीक है। और उसके अलावा ग्राफ मतलब आपका डीआई आएगा दस नंबर का और तालिका व्याख्या एवं विश्लेषण भी आपका दस नंबर का आएगा। काफ़ी कुछ पढ़ना है जो कि आपका कम समय में और बहुत अच्छे से तैयारी हो जाए। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा कि आपको टॉपिक वाइज इसमें प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा, ठीक है। बात इतनी की गई है इसमें कि आपका जो PET मान्य रहेगा वो एक साल के लिए रहेगा। आरक्षण सेम वैसे ही मिलेगा जो सारी वैकेंसीज में मिलता है, ठीक है। और उसके अलावा अगर कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता पूछ लीजिएगा, हम उसका आंसर आपको दे देंगे, ठीक है। And thank you for watching my channel.